आज के हमारी इस online class में हम discuss कर रहे हैं 101101VV code example तो मैंने आपको लिश्ट दिया था वस्ट लिश्ट में साथ आपका जो है नाइन्थ रंबर को ये नाइन्थ या तेंथ की बात कर रहे हैं आप अजी जी तो हेडर फुटर की बात कर रहे हैं तो आपने बोला कि ये नहीं चला ये ना चलने के पीछे रीजन है कि आप जो है एक चलाईएगा तो उसमें seat में data होना चाहिए क्योंकि हेडर फुटर बिढ़ा data का थुड़ी सो बहुत बहुत है तो सबसे पहले आपके data में एक data होना च जाता हूं और एक modules को insert करता हूं और जो code है हम time भी कर सकते हैं बढ़ना हमरे पास लिखा हुआ है तो हम लिखके time क्यों base करें हम डारेक इसको copy करते हैं ठीख है तो इस टॉक कर लेता हूं एक में दूझ जहां question number आपका यह जहारा है नाइन्थ number question है इस question को मैं copy किया और paste कर दिया अब समझे इसमित क्या है इसमित जैसे कि सब यहां पे लिख रहा है date in header right यहां पर लिख है एक्षी.paste center उसका header left header center header right header footer यह आपको दिखला है ना सर तो इसमें क्या है कि आप जब आपका एकसर जब hidden footer to insert पर आते हैं तो यहां दिख लिजी insert करता हूं यहां पर hidden footer तो यह इसके तीन पार्ट होते हैं left center hidden दिखला है अब आपको इसमें कुछ डालना है तो इस आपका नाम है कि मेरा यह work नहीं किया राइट इसलिए मैं भी इसको एक बार run करता हूं एक्टिव सीथ पर date hidden को macros यहां पर work कर गया और मैं इसके एक बार hidden insert में यहां पर गिर्व जाता हूं और यहां पर दिखाए और देट दिल लाओ आपको आपको good morning good morning कैसे जिन जी जिन जी कैसे हैं हम तो सर्व लॉकडाउन होंके हमारा शिटी सर्व कि आप लोग भी लॉकडाउन है क्या आपको लग्याइपको तो हमने इस सबसे प्रेंट नहीं अब लिखाए अक्तिब सीड राइट एक्तिब सीड डाट पेज से इसके बाद यहां पर रहता है लेफ्ट हीडर में हमने ब्राइकट ओपने प्लोज कर दिया इसमें आप डाला चाहता डाल सकते हो जैसे कि यहां पर करेंट डी मतलब डेट अगर हम करेंट की करते हैं तो यह ताइम आएक है अब एक बार रण करता हूं अगर मैं इसकी इंसार्ट करके पेस्ट सिटप पर जाता हूं इसमें आके नहीं देखना चाहते हैं तो आप प्रींट करेंगे तो प्रींट करेंगे तो उपर दिख जाएगा ना सर थीक है ना कि अब करना था आप इसी चीज को दिखा था अब इसमें डी के चुगा पर टी कर दिया ताइम हो गया अब मुझे पता नहीं था कि टाइम होता है ती से बड़ा के डी से डेट है तो टी से टाइम होगा मैं इस भी एफ डालके देखता हूँ एफ डालके देखता हूँ एफ डालके देखता हूँ क्या होगा क्या बोलना कि एफ डालके देखता हूँ क्या होगा एफ से अलगा फाइल का नेम आएगा क्या होगा इसको फिन करता हूँ ए बुक आया ना सर फाइल का नेम आ गया अ इसको एक बार करने हें तो पी से क्या आएगा तो यहीं चीजी तो आपको यह रिवाइच करनी थी सरख अब मैं यहां पे पी किया तो यहां पे पी में पेज नूम्बर आगे पी से पेज नूम्बर होता है एक फोल्डर के लिए कुछ आ रहा है या तो यहां पर देखिया आ गया है सब्सक्राइब इसी चीज़ करना तो सिर्फ जो चीज़ मैं दिया उसका नकल करना धुरी हज़र बताया था हमने इसे इनलाइज किजी और भी चीजे डाली है अब जैसे एक बाद D होगा तो हम F से 5 T से टाइम ऐसे खोज सर्च किया ऐसे बाकियों चीज़ों सर्च किजिए नहीं होता है रिकॉर्ट इस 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 लिए हमने आपको को स्टार्टिंग निदे से बताया था आपको कि एक्सल की यहां पे पर आता है करना पर आपको के यहां प्रूस अपको कॉस्ट मेर प्सक्राइब इस इसे कि इसने तक इन्हों ने क्या किया हुआ हुआ इसको ले जाता हुआ भी वी में तो संझा हुआ यह फाइल आपके पास है जिन्दर जी कि नहीं एक्सो एक एक्सो एक एक्सो बीविक जामपल वाले जिन्दर जी जिन्दर जी शुर्पारे मुझे आप बेंदी ऐसे मुझे को दो बोगे एक्सिल में आते हैं इसमें देखें इसमें अब यह एटेक्स्ट आपे होना चाहिए तो स्ट्रिंग माई गलत है तो हाँ साइधी दिख्कत है तो माईटेक्स ठीक है इन पर दिया बिद एक्टिव सीट पेस्ट सेंटर तो यहां देक है लेफ्टीड और सेंटर हीडर वे माईटेक्स ले लिया अचलग कि इसने जस्ट इन पूट बते हीडर डालना है वो यूजर पर छोड़ दिया वो और यह बिद पता नहीं सब्सक्राइब क्या करता है अगर आपको देखिए अगर मैं बिद नहीं दगा हूँ तो मुझे क्या करना है पता है सर कि मुझे आप परेगा पेस्टेटर डॉट हीडर इक्वल टू इस तरह से रिखना परेगा हो और एकहा है मुझे रहाम परें वह करता है यह दो तो भी मुझे आ लिखना पड़ेगा मुझे यहाँ पे राइट इटर चाहिए यह भी लेखना तो पूरा लिखना पड़ेगा हर एक लाइन जितना लाइन आपको दिख रहा है हर लाइन के आगे मुझे एक्टिव सी डॉट पेस्ट अब लगाना पड़ेगा तो bit cell bit cell क्या करता है कि bit cell में आप अपना object डाल दीजिए और फिर आप इस object के अंदर क्या क्या चाहते हैं वो चीजे डाल साथे ठीक है clear है कि अब कि कि अब कि अब कि यहां पेजिए स्टेटर्स वाइब प्रोग्रेस अश्टेटर्स वाइब जो इस्टेटर्स वार होता है ना नीचे यहां रेडी दिखाता है उसमें आपके अचाहते है उसके लिए दिया गया है ठीक है ऐसे highlight, duplicate values इसमें आप उसको समझीए और इसको modify कीजिए सर्थ इस चीज देने के लिए से बलाए गया है कि इसमें कुछ चीजें लेंदी तरीके से लागा है उसको simplise कीजिए कुछ चीजें में एक ही चीज बताया गया है उसमें और नई चीज आइड करके देखिए हमजे सर्थ यहां पर देखे हाइलाइट टॉप 10 वैल्यू वतार टॉप 10 करे या बॉटम कर देखिए बॉटम हमजे हाइलाइट नेम रेंज जहां नेम डिफाइन है और रेंज करना तो अलगले डिफाइन नेंज कर सकते हैं और दूशे चीज है कि आपहले चीज को समझेए कि आकर एक्सल भी क्या है वैसे हमने बोला हाइलैट डॉप्लिकेट सेलेक्शन तो यह डॉप्लिकेट सेलेक्शन मैनुली क्या होता है ठीक है न और इसके समिलाब भी गया है इसका यहीं भी डिडा लगख आए तो ऐसे समयना होगा साथ क्योंकि बॉस जो है बॉस सिर्फ बोले का भाई है नेम लेंज दो अब कोड आपको डिशाइड तो इसको और जदा देखिए और उसको मोडिफाई किजिए और फिर मोडिफाई कोड को मुझे बेजिए कोई दिक्कत होता है तो उसी सब उसका किजिए और मुझे वार्टसप किजिए ठीक है